हेलो फ्रेंड्स, बहुत बार हम देखते हैं कि हमारा बहुत सारा पैसा Bank के Saving account में पड़ा हुआ है और जिसपे कि Bank हमें बहुत ही कम इंटरेस्ट दे रही है। मीन्स तीन से चार परसेंट ही हम इंटरेस्ट उस पर अर्न कर पा रहे हैं। हम भी चाहते हैं कि हम अपना पैसा ऐसे जगह पे इन्वेस्ट करें जहां हमारा पैसा तेज़ी से ग्रो करे, साथ ही साथ यह सुरक्षित और आसान भी हो। यहाँ पे सुरक्षित और आसान का मीनिंग है कि वह पैसा टोटली risk free हो तथा उसकी लिक्विडिटी भी मेंटेन रहे। लिक्विडिटी मीन्स हम जब चाहे उसे आसानी से यूज़ कर सकें। अगर हम इन्वेस्टमेंट, टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो बाज़ार में mutual fund, stocks, bonds, debentures, fixed deposit बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट उपलब्ध हैं। लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो Fixed Deposit आपके लिए एक बेहतर विकल्प है, जहां आपका पैसा तेज़ी से ग्रो भी करेगा वह हंड्रेड। तो फ्रेंड्स, मैं हूं Santosh Kumar और आज हम इस वीडियो में जानेंगे Fixed Deposit क्या होता है और वो सब कुछ जो आपकी जानकारी में नहीं है। Fixed Deposit और FD एक financial instrument है जो किसी भी Bank, Post office या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में अपना केवाईसी सबमिट करके ओपन किया जा सकता है। केवाईसी में हम अपना फ़ोटो, एक एड्रेस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ देना पड़ता है। आइडेंटिटी प्रूफ में आप PAN, आधार, वोटर आईडी और अन्य जो Bank को एक्सेप्टेबल है वो आइडेंटिटी प्रूफ आप दे सकते हैं। एड्रेस प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड या वोटर आईडी या फिर अपना ड्राइविंग लाइसेंस जमा करवा सकते हैं। Saving Bank की तरह यह भी एक बचत स्कीम है जिसपे कि हमें छः से आठ परसेंट तक ब्याज मिल जाता है। वहीं हमें Saving account पे बस तीन से चार परसेंट ब्याज मिलता है। Fixed Deposit मिनिमम हज़ार रुपये से लेके मैक्सिमम कितने भी अमाउंट से ओपन किया जा सकता है। यह अकाउंट एक फिक्स्ड टाइम पीरियड के लिए पहले से तय किया हुआ फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ओपन किया जाता है। मीन्स एक बार जो इंटरेस्ट रेट तय हो जाता है वह इंटरेस्ट रेट हमें पूरे टेन्योर के लिए दिया जाता है, चाहे मार्केट की स्थिति कुछ भी हो, मार्केट की स्थिति पे इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है।
एक बार टर्म पूरा हो जाने पे हम जितनी बार चाहें उतनी बार इस अकाउंट को रिन्यू कर सकते हैं, बट उस समय रेनुअल के टाइम हमें जो उस टाइम का रेट ऑफ interest होता है बैंकों के द्वारा हमें वह रेट ऑफ interest दिया जाता है। इस पे मिलने वाला interest अपने Saving account में मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली आप अपने मर्जी के अनुसार ले सकते हैं। अगर हम चाहें तो इस पे मिलने वाला interest प्रिंसिपल के साथ हम इसके मैच्योर होने पे एक साथ भी ले सकते हैं। टाइप्स ऑफ Fixed Deposit की बात करें तो जनरली इसे हम तीन से चार कैटेगरी में बांट सकते हैं। फर्स्ट, नॉर्मल Fixed Deposit जो कि हम अपने Saving पर्पस के लिए ओपन करते हैं। दूसरा, अगर हम 80C के अंतर्गत अपने इनकम पे कुछ बेनिफिट लेना चाहते हैं तो हम टैक्सेबल Fixed Deposit भी ओपन कर सकते हैं। या Fixed Deposit मैक्सिमम एक Financial Year में डेढ़ लाख तक ओपन किया जा सकता है। तीसरा, सीनियर सिटीज़न अगर अपना Fixed Deposit ओपन करना चाहते हैं तो उसे हम सीनियर सिटीज़न Fixed Deposit कहते हैं। इस पे जनरली Bank हमें नॉर्मल रेट ऑफ interest से 0.5% एक्स्ट्रा ब्याज देता है। चौथा, एनआरई, एनआरओ या कोई भी एंटिटी, चाहे वो कंपनी हो, फर्म हो, एचयूएफ हो, कोई भी अपने नाम से Fixed Deposit ओपन कर सकता है। अब अगर हम Fixed Deposit के ऊपर मिलने वाले interest पे टैक्स की बात करें तो यह जो इस पे जो interest हमें मिलता है वो टोटली टैक्सेबल होता है। यह टैक्स हमें अपने इनकम ग्रुप के हिसाब से 10%, 20% या 30% देना पड़ता है। Bank में अगर हमें एक Financial Year में चालीस हज़ार से ज़्यादा interest मिल रहा है तो Bank हमें TDS काट कर ही वह पेमेंट देती है। जनरली अगर हम अपना PAN कार्ड Bank में जमा किए हैं तो Bank 10% TDS कट करके ही हमें पेमेंट करती है, और अगर हमने PAN कार्ड नहीं जमा किया है तो यह परसेंटेज 20% होता है। तो अगर हम इसके अन्य बेनिफिट्स की बात करते हैं तो Fixed Deposit पे हम लोन ले सकते हैं। अगर हमें कुछ पैसों की ज़रूरत है तो हमें Fixed Deposit तोड़ने की ज़रूरत नहीं होती है। Bank उस पर हमें 90% तक लोन प्रोवाइड करती है। यह लोन का जो interest होता है वह Fixed Deposit पे मिलने वाले interest से 2% जनरली ज़्यादा होता है।
इस अकाउंट में आपको नॉमिनेशन की फैसिलिटी मिल जाती है। अगर आप चाहें तो Fixed Deposit कभी भी ब्रेक करके सारा पैसा आपके अकाउंट में दिया जा सकता है। बस इस पे हमें एक परसेंट तक पेनल्टी देनी पड़ती है। यह आपके Saving के हैबिट को इनकरेज करता है, जिसपे कि आपको risk free और गारंटीड रिटर्न मिल जाती है। यह अकाउंट कोई भी individual, minor, company, partnership firm, proprietorship firm, HUF, कोई भी जो सेपरेट एंटिटी है वह अपने नाम से ओपन कर सकता है। यह अकाउंट हम ऑनलाइन भी ओपन कर सकते हैं और मैच्योर होने पे ऑनलाइन हम इसे अपने खाते में वापस ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि मैं कुछ वैल्यूएबल इनपुट FD के बारे में आपको दे पाया। Please like, share and subscribe this video for the benefits of others. Thank you.